हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूँ। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले द हंड्रेड मेंस के नाइनटीन्थ मैच के बारे में, जो कि होने वाला है Southern Braves versus Manchester Originals, इन दोनों Teams के बीच में। दोस्तों ये आज रात को ग्यारह बजे, साढ़े ग्यारह बजे मैच स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है एमिरेट्स ओल्ड ट्रैफर्ड मैनचेस्टर। दोस्तों सेम वेन्यू पे ऑब्वियसली शाम को वुमेंस का मैच है, फिर उसके बाद ये मेंस वाला मैच होने वाला है, ठीक है। तो उस हिसाब से हम लोग टीम बनाने वाले हैं। और मैनचेस्टर के बीच आपको पता है किस तरीके से बिहेव करती है, तो बहुत अच्छा मैच जा सकता है, स्पेशली डिफरेंशियल प्लेयर्स बहुत अच्छे इस मैच में, उस पर हम लोग फोकस करने वाले हैं। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले करोगे क्या, सबसे पहले आपको ज्वाइन हो जाना है हमारे Telegram Channel से। Telegram Channel की लिंक आपको कहाँ मिलेगी, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। ज्वाइन जरूर हो जाना, because सब कुछ जो भी Final Updates मिलते हैं आपको Telegram Channel पर मैं प्रोवाइड करता हूँ। बात करें दोस्तों पिच रिपोर्ट के बारे में, देखो यहाँ पे जनरली पिचेस मैनचेस्टर में ड्राई पिचेस होती है जो स्पिनर्स को फेवर करती है, स्लो बॉलर्स को फेवर करती है, और यहाँ पे थोड़ा बैटिंग करना मुश्किल होता है। बैट्समैन यहाँ पे स्ट्रगल बना करते हैं रन बनाने के लिए, फ्लुएंटली रन नहीं बनते हैं, तो वो थोड़ा देख के चलना। जो यहाँ पे लास्ट मैच हुआ था, मतलब हंड्रेड का यहाँ पे जो एक मैच हुआ था, बर्मिंघम फिनिक्स ने एटी सेवन बनाए थे, ऑल आउट हो गई थी, और फिर उसके बाद मैनचेस्टर ओरिजिनल्स ने एटी नाइन बनाए थे फोर विकेट के नुकसान पे। अगर देखोगे पूरे मैच में पाँच विकेट पेसर्स को थी तो नाइन विकेट स्पिनर्स को थी। तो इसी वजह से बोल रहा हूँ कि यहाँ पे स्पिनर्स स्लो बॉलर्स को भी विकेट्स मिलेगी, मतलब पेसर्स को विकेट मिलेगी ऐसा नहीं, जो वेरिएशंस करते स्लो बॉल्स डालते ऐसे पेसर्स को भी यहाँ पे विकेट्स मिलती है। दोस्तों बात करते हैं मैनचेस्टर ओरिजिनल्स की, तो इनके चार मैचेस हो चुके हैं, एक मैच ये लोग हारे हैं, दो मैच इनका ये लोग जीते हैं और एक मैच इनका यहाँ वॉश आउट हुआ है, ठीक है। और दोस्तों कुछ इस तरीके से इनकी मेरे हिसाब से प्लेइंग इलेवन रहेगी। बेंच पे इनके पास प्लेयर्स है, चेंजेस हो सकते हैं। देखो यहाँ पे Ollie Robinson, Jamie sorry Ollie Robinson और जॉस बटलर दोनों अवेलेबल नहीं, because दोनों टेस्ट मैच खेल रहे। अभी यही चार प्लेयर्स अवेलेबल है, तो शायद ही चेंज हो, चेंजेस होने के बहुत कम चांसेस है। यही टीम लगभग मेरे हिसाब से खेलेगी। अब बात करते हैं दोस्तों स्टैट्स के बारे में, तीन मैच में हुआ क्या है। फिलिप साल्ट ने पिछले दो मैचेस में स्टार्ट मिला है, ट्वेंटी टू प्लस थर्टी के दो पारियाँ खेली है, तो थोड़ा देख के चलना और न्यू बॉल के साथ रन बना के जा सकते हैं, because उसके बाद थोड़ा सा मुश्किल होता है यहाँ पे बैटिंग करना। जो क्लार्क की बात करें, स्टार्टिंग के दो मैचेस में मिडल ऑर्डर में बैटिंग करी थी, बट पिछले मैच में वन ओपन आए थे, फिफ्टी एट की बहुत अच्छी पारी खेली थी थर्टी वन बॉल्स में। डोमेस्टिकली इनका फॉर्म बहुत अच्छा रहा है, देख के चलना। कॉलिन मुनरो की बात करें, वन डाउन बैटिंग करेंगे, ट्वेंटी सिक्स बनाए थे फर्स्ट मैच में, फिर सेवन बनाए थे सेकंड मैच में, पिछले मैच में थर्टी थ्री बनाए थे नॉट आउट. यहाँ पे थोड़ी पिचेस मुश्किल मुश्किल होगी इनके लिए बैटिंग करने के लिए, तो थोड़ा सा देख के चलोगे। कॉलिन एकरमैन खेले थे पिछले मैच में जॉस बटलर की जगह पे, और इन्होंने सेवनटीन बनाए थे थर्टीन बॉल्स में, नंबर चार पे आके, प्लस ये आपको ऑफ ब्रेक स्पिन बॉलिंग भी देंगे, तो बहुत अच्छे डिफरेंशियल पिक है इस मैच के लिए, जरूर गेम चेंजर साबित हो सकते हैं, ट्राई कर सकते हो। टॉम लेमन भी है, बड़े शॉट लगा सकते हैं, फिनिश कर सकते हैं, देख के चलना। कार्लोस ब्रेथवेट की बात करें, टीम के कैप्टन अभी ये जॉस बटलर के बाद फर्स्ट मैच में थर्टी सेवन की पारी थी, उसके बाद दो मैचेस में बैटिंग बहुत कम मिली, दोनों बार नोट आउट थे। यहाँ पे बैटिंग भी मिल सकती है और यहाँ पे ना कार्लोस ब्रेथवेट जैसे बॉलर अच्छा कर सकते हैं, तो ये थोड़ा देख के चलो, because ये स्लो बॉल्स अच्छे डालते हैं तो इनको विकेट्स मिल सकती है। कैल्विन हैरिसन भी बैटिंग कर लेते, थोड़ी बहुत ट्वेंटी थ्री बनाए थे एक मैच में सिक्सटीन बॉल्स में, प्लस मोस्टली आपको ये लेग ब्रेक बॉलिंग से पॉइंट दे सकते हैं।
बॉलिंग की बात कर लेते हैं। टॉम हार्टले, इन्होंने तीन मैचेस में बॉलिंग करी, न्यू बॉल के साथ ही बॉलिंग करते हैं। तीन मैच में ये चार विकेट्स निकाल चुके हैं और इस पिच पे ना बहुत अच्छा कर सकते हैं, देख के चलना। स्टीवन फिन को भी तीन मैच में लगभग मिली है अब तक चार विकेट्स। अच्छे बॉलर है, डेथ में अच्छी बॉलिंग कर सकते हैं और फॉर्म इनका अच्छा है, डोमेस्टिक सर्किट में भी अच्छी विकेट्स निकाल के आई टी ट्वेंटी ब्लास्ट में, देख के चलना। मैथ्यू पार्किंसन की अगर बात करें, इनको तीन मैच में मिली है टोटल पाँच विकेट्स, अच्छी बॉलिंग करी है और इस पिच पे तो ऑब्वियसली अच्छा कर सकते हैं, देख के चलोगे। कैल्विन हैरिसन की बात करें तो फर्स्ट मैच में कोई विकेट नहीं था, लास्ट मैच में कोई विकेट नहीं था, बट सेकंड मैच में इनको दो विकेट्स मिली थी। अच्छे लेग ब्रेक स्पिनर है, विकेट्स निकाल सकते हैं, प्लस जरूरत पड़ने पे थोड़ी बहुत रन बना सकते हैं। अच्छे डिफरेंशियल पिक रहेंगे ग्रैंड लीग के लिए, रोटेट करना। कार्लोस ब्रैथवेट अच्छी बॉलिंग कर सकते हैं, तीन मैच में अब तक इन्होंने तीन विकेट्स निकाली है, अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं, प्लस ये कैप्टन है तो ऑब्वियसली खुद को ज़्यादा ओवर्स देने की कोशिश करेंगे। हाँ, बैटिंग भी इनकी अच्छी हो सकती है नीचे आके, तो ऑब्वियसली आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए बहुत बढ़िया pick as a captain, even small league में भी कंसिडर कर सकते हो एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन। कॉलिन एकरमन एक ही ओवर डाला था पिछले मैच में, बट ना यहाँ पे एक ओवर से ज़्यादा बॉलिंग कर सकते हैं बिकॉज ये पिच इनको सूट करेगी, स्पिन स्पिनर को सूट करती है, तो देख के चलना। लॉकी फर्ग्यूसन फर्स्ट मैच खेले थे अपना हंड्रेड का पिछला मैच, जहाँ पे इन्होंने ट्वेंटी फाइव रन देके एक विकेट निकाला था, ऑब्वियसली डेथ में डालेंगे। क्वालिटी तो आपको पता ही लॉकी फर्ग्यूसन की, किसी भी मैच में आके तीन से चार विकेट लेके जा सकते हैं, इनमें वो क्वालिटी है, तो इनको ग्रैंड लीग में कैप्टन जरूर ट्राई करके रखोगे। दोस्तों फ्रेड क्लासन स्टार्टिंग के दो मैचेस खेले थे जहाँ पे इन्होंने चार विकेट्स निकाले थे, फिर लॉकी फर्ग्यूसन रिटर्न आ गए तो इनको ड्रॉप कर दिया गया था। तो ये देख के चलना, अगर खेलते हुए दिख जाए किसी की जगह पे तो ट्राई कर सकते हो, बिकॉज इनका डोमेस्टिक फॉर्म बहुत अच्छा था। दोस्तों बात करते हैं साउथर्न ब्रेव की, ठीक है। इनके भी चार मैचेस हो चुके हैं, स्टार्टिंग के दो मैचेस ये लोग हार गए थे, बट पिछले दो मैचेस इन्होंने जीते हैं। और गाइस कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रहेगी, एक चेंज होने वाला है, डेवन कॉनवे इंजर्ड हो चुके हैं और उनके जगह पे पॉल स्टर्लिंग को एज ए रिप्लेसमेंट डिक्लेयर किया है। अभी आयरलैंड से इंग्लैंड आने में ज़्यादा देरी नहीं लगती, बट क्वारंटाइन के क्या रूल्स है ना एग्जैक्टली मुझे पता नहीं है। आई थिंक आयरलैंड से जो प्लेयर्स आते हैं तो उनको आई थिंक फोर्टीन डेज़ का क्वारंटाइन आई थिंक पीरियड खत्म खत्म करने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा मुझे लगता है। तो डायरेक्टली पॉल स्टर्लिंग आपको खेलते हुए दिख सकते हैं, और अगर ऐसा नहीं होता है तो फिर मेरे हिसाब से एलेक्स डेविस आएंगे वन डाउन, ठीक है। पॉल स्टर्लिंग अगर नहीं खेलते तो Alex Davies one down batting करेंगे, और फिर उनके जगह पे कौन खेलेगा मेरे हिसाब से यहाँ पे डेलरे रॉलिंस को खिलाया जाएगा। तो ये चेंज आपको देखने को मिल सकता है, बिकॉज कॉनवे ऑब्वियसली इंजरी की वजह से अवेलेबल नहीं है, क्रेग ओवरटन वैसे भी टेस्ट स्क्वाड में है तो वो भी अवेलेबल नहीं है। हाँ, जोफ्रा आर्चर फिट हो गए होंगे तो ये खेल सकते हैं, बिकॉज दो मैच पहले न्यूज आई थी कि दो मैच के बाद जोफ्रा आर्चर अवेलेबल होंगे, दो मैचेस हो चुके हैं तो हो सकता है कि जोफ्रा आर्चर अवेलेबल हो जाए। अगर जोफ्रा आर्चर अवेलेबल है तो जॉर्ज गार्टन की जगह पे आपको जोफ्रा आर्चर खेलते हुए दिख सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों हुआ क्या है तीनों मैचेस में, तो क्विंटन डिकॉक लास्ट के तीन मैचेस खेले हैं जिसमें इक्कीस और सत्ताईस की दो अच्छी पारियां है, एक मैच में फ्लॉप थे, फॉर्म इनका बढ़िया रहा है आपको पता ही, बट यहाँ पे पिचेस थोड़ी स्लो होगी तो मुश्किलें हो सकती है। देखो एग्जैक्टली ये पिच किस तरीके से रखते हैं कहना मुश्किल है, बट ट्रेडिशनली मैनचेस्टर पे पिचेस स्लो ही होती है।
जेम्स विंस की बात करें तो इन्होंने एक 40 एक 60 की बढ़िया पारी खेली अब तक, बहुत अच्छे फॉर्म में ओवरऑल, तो देख के चलना। डेवन कॉनवे की अगर बात करें तो ऑब्वियसली रन बनाई थी इन्होंने, स्टार्ट इनको मिला था बट अवेलेबल नहीं इस मैच के लिए, तो ऑब्वियसली देखना ही नहीं है। कॉलिन डी ग्रैंडहोम, इनका फॉर्म अच्छा नहीं रहा, विद बैट तो बिल्कुल रन नहीं बने हैं, बट ना कोई एक मैच का मैं वेट कर रहा हूँ कि जहाँ पे आके ये ग्रैंड लीग पिक बन जाए, डायरेक्टली कैप्टन से बन जाए ग्रैंड लीग की, वो एक मैच का मैं वेट कर रहा हूँ। तो मैं हर मैच में इनको कैप्टन तो ट्राई करने ही वाला हूँ, आपको भी सजेस्ट करूँगा कि इनको कैप्टन ट्राई करते रहो, बिकॉज कोई एक मैच होगा जहाँ पे आपके लिए बहुत अच्छा करते हुए दिखेंगे। एलेक्स डेविस की बात करें, स्टार्टिंग के तीन मैचेस में थोड़ा नीचे बैटिंग करी थी, पिछले मैच में वन डाउन आए थे, फिफ्टी रन की अच्छी पारी खेली थी फोर्टी बॉल्स में। स्टर्लिंग नहीं खेलेंगे तो एलेक्स डेविस वन डाउन ही आएंगे, प्लस विकेट कीपिंग दे सकते हैं, या फिर I think Quinton de Kock की विकेट कीपिंग करेंगे, तो एलेक्स डेविस विकेट कीपिंग नहीं करेंगे, देख के चलना। रॉस वाइटली की बात करें, फिनिशर का काम कर सकते हैं, बड़े शॉट लगा सकते हैं, नीचे आके देख के चलोगे। लाइम डाउसन, ये भी अच्छे डिफरेंशियल पिक है आपके लिए, देखो बैटिंग तो अच्छी कर ही लेते हैं, ठीक है, प्लस ना left arm orthodox spin bowling, तो उस हिसाब से अच्छे पिक साबित होंगे। 25 पॉइंट्स 30 पॉइंट्स भी दे जाते हैं ना तो अच्छा काम कर सकते हैं और स्मॉल लीग में गेम चेंजर साबित हो सकते हैं, आप इन पे रिस्क ले सकते हो। क्रिस जॉर्डन की बात करें तो ये रन बना देते हैं नीचे आके देख के चलना। जॉर्ज गार्टन भी बैटिंग अच्छा कर लेते हैं तो ये भी थोड़ा देख के चलोगे। ये जो छः रन बनाए थे ना पिछले मैच में, इनको प्रमोट किया गया था आई थिंक ऊपर नंबर पाँच नंबर छः पे प्रमोट किया गया था, तो देख के चलना। बॉलिंग की बात कर लेते हैं, जॉर्ज गार्टन तीन मैच में इनको मिली है तीन wicket, he is a wicket taker. T twenty blast में बहुत अच्छी बॉलिंग करके आए हैं, देख के चलोगे। टाइमल मिल्स की बात करें, इनको चार मैच में सिर्फ दो विकेट्स है, पता नहीं इनको विकेट्स नहीं मिल रही, बॉलिंग अच्छी करी है विकेट्स नहीं मिल रही है। ये भी वो टाइप के बॉलर है ना जो बल्क में तीन से चार विकेट्स निकाल सकते हैं, तो मैं भी इन पर कोई एक मैच वेट करो, मैं टाइमल मिल्स को भी हर मैच में कैप्टन ट्राई करता हूँ। माइट भी कि ये मैच हो जहाँ पे ये तीन विकेट ले जाए, चार विकेट ले जाए, कुछ बोल नहीं सकते, तो मिल्स को भी ट्राई करते रहो, टाइमल मिल्स को क्वालिटी बॉलर है। जॉर्डन की बात करें तो देखो विकेट्स इनको नहीं मिल रही है ना, इंटरनेशनल लेवल पे ज़्यादा विकेट्स मिल रही है ना टी ट्वेंटी ब्लास्ट में ज़्यादा विकेट्स मिल रही थी, यहाँ पे भी चार मैच में सिर्फ तीन ही विकेट्स है, तो यहाँ पे इन्होंने थोड़ा स्ट्रगल किया है। बट ना इनका एडवांटेज क्या है, एक तो यहाँ पे नीचे आके ये पंद्रह बीस रन के पारी खेल जाते हैं, प्लस ना कैचेस, इनकी फील्डिंग बहुत अच्छी है, तो इनको मोस्टली ऐसे जगह पे खड़ा किया जाता है जहाँ पे कैचेस जनरली आते हैं लॉन्ग ऑन लॉन्ग ऑफ, तो उस हिसाब से आपको पॉइंट्स ऐड कर देते हैं, तो इस वजह से इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। डाउसन की बात करें, तीन मैचेस खेले हैं, किसी भी मैच में पूरे चार ओवर बॉलिंग नहीं करी है, बट यहाँ पे डाल सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे तीन से चार ओवर डाल सकते हैं, विकेट्स निकाल सकते हैं, डिफरेंशियल रहेंगे। जैक लिंटट की बात करें तो इन्होंने तीन मैचेस खेले, तीन मैच में इनके नाम पे अब तक तीन विकेट्स मिली है और यहाँ पे भी अच्छा कर सकते हैं। ओवरऑल अब तक इन्होंने बॉलिंग अच्छी करी है, देख के चलना, अच्छे लेफ्ट आर्म चाइनामैन स्पिनर है। कॉलिन डी ग्रैंडहोम, इनको भी दो दो और हर मैच में मिले, बट एक भी मैच में इनको विकेट नहीं, प्लस पिछले तीन मैच में तो रन भी बहुत पड़े हैं, तो हो सकता है कि इस मैच में बॉलिंग भी ना करे, there is a possibility, but देख के चलोगे, ठीक है। डैनी ब्रिक्स रिटर्न आ सकते हैं, ये एक चेंज आपको देखने को मिल सकता है और बहुत इंपॉर्टेंट चेंज होगा अगर ब्रिक्स रिटर्न आते हैं तो। पिछले दोनों मैचेस में ब्रिक्स नहीं थे, स्टार्टिंग के दो मैच में इनके नाम पे दो विकेट्स थी, ये पिच इनको सपोर्ट करेगी, सूट करेगी, अगर ब्रिक्स रिटर्न आते हैं तो इंपॉर्टेंट पिक बनेंगे, देख के चलोगे। बाकी क्रेग ओवरटन तो अवेलेबल ही नहीं तो देखना ही नहीं है।
दोस्तों बना लेते हैं स्मॉल लीग की टीम, बट मैं कुछ रिस्की प्लेयर्स भी लेने वाला हूँ, मैं आपको पहले ही बोल देता हूँ, क्योंकि मैं थोड़ा हायर मेंबर खेलूंगा, हेड टू हेड थ्री मेंबर के लिए उतना बढ़िया ये मैच नहीं है, तो मैं थोड़ा सा रिस्क लेके ही खेलने वाला हूँ। विकेट कीपर सेक्शन की अगर बात करें, आपको दो प्लेयर्स खेलते हुए दिखेंगे, सॉरी तीनों खेलते हुए दिखेंगे। क्विंटन डिकॉक ओपन करेंगे, फिलिप साल्ट ओपन करेंगे, डेविस माइट भी वो वन डाउन आ सकते हैं, देख के चलोगे। लास्ट मैच वन डाउन आके फिफ्टी रन की पारी खेली थी, फिर से वन डाउन आ सकते थे, थोड़ा देख के चलना। अभी के लिए मैं डिकॉक के साथ जा रहा हूँ, दोनों अच्छे पिक से, फिलिप साल्ट भी एलेक्स डेविस भी। आप इनको स्मॉल लीग में भी ले सकते हो, आप इनको ग्रैंड लीग में भी ले सकते हो। चलते बैटिंग सेक्शन में विंस मुनरो मैं दोनों को लेके चलूंगा, मुनरो को ड्रॉप करने का रिस्क आप लोग ले सकते हो, ठीक है। अभी के लिए मैं इनको लेके तो चल रहा हूँ, Devon Conway is not available तो लेना मत। जो क्लार्क को मैं लेके चलूंगा, पिछले मैच में अच्छी पारी खेली थी, उसके बाद ना कोई और ऑप्शन नहीं है। देखो पॉल स्टर्लिंग अगर खेलते हैं तो वन डाउन मेरे हिसाब से आएंगे, तो वन डाउन अगर आते हैं तो बिल्कुल ट्राई कर सकते हो। अगर फॉर्म की बात करूँ तो उतना अच्छा फॉर्म नहीं है, ठीक है। जो लास्ट इंटरनेशनल मैचेस खेले थे इन्होंने वहाँ पर बिल्कुल अच्छा नहीं किया था, तो ये भी कंसिडर करके चलना। बट ना ये हंड्रेड है डोमेस्टिक, मतलब इस लेवल पर आके अच्छा कर सकते, बड़े शॉट लगा सकते हैं, टैलेंटेड प्लेयर है, ट्राई कर सकते हो। बट मैं स्मॉल लीग में ज़्यादा रिकमेंड अभी इनको करने नहीं वाला हूँ। तो यही तीन बैट्समैन है जहाँ पे आप लोग मोस्टली जा सकते हो, ठीक है। चलते ऑलराउंडर सेक्शन में, कार्लोस ब्रैथवेट, क्रिस जॉर्डन, इन दोनों को हम लोग लेके चलेंगे। डी ग्रैंड होम मैंने स्टार्टिंग में बोल दिया आपको, मेरे ग्रैंड लीग के कैप्टन जरूर होंगे, बट स्मॉल लीग में लेना भी थोड़ा ज़्यादा रिस्क हो जाएगा, तो मैं इनको अभी के लिए छोड़ रहा हूँ। अभी मैं थोड़ा कंफ्यूज हूँ actually, Colin Ackermann, Liam Dawson दोनों अच्छे हैं, दोनों में से कोई एक लेना चाहता हूँ, बट एक्चुअली किसे लेना है। कॉलिन एकरमन नंबर आपको चार पर बैटिंग देंगे, प्लस आपको थोड़ी बॉलिंग दे सकते हैं। लास्ट मैच में सिर्फ एक ही ओवर डाली थी, ये थोड़ा सा मुश्किल बनेगा। लाइम डाउसन है, ये भी पूरे चार ओवर बॉलिंग नहीं कर रहे हैं, तो थोड़ा सा रिस्क लेना थोड़ा ज़्यादा रिस्क हो जाएगा, तो अभी के लिए हम लोग दोनों को छोड़ते हैं। बट ना यार इनको ग्रैंड लीग में रोटेट करो, इवन आप लोग हायर मेंबर खेल रहे हो, टेन मेंबर ट्वेंटी फाइव मेंबर, तो इन दोनों को बिल्कुल ट्राई कर सकते हो, ठीक है। अब चलते दोस्तों बॉलिंग सेक्शन में, मैट पार्किंसन, जॉर्ज गार्टन दोनों को मैं लेके चलूंगा। उसके बाद मैं रिस्की पिक लूंगा लिंटोट को, ठीक है, और हार्टले को। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोल दिया मैं रिस्क लेने वाला हूँ। अगर आपको सेफ जाना है हार्टले की जगह पे स्टीवन फिन ले सकते हो, जिन्होंने हर मैच में विकेट निकाली है, बट मैं अभी के लिए हार्टले के साथ जाऊँगा, ठीक है। दोस्तों इनके अलावा और भी बेटर प्लेयर्स हैं, अगर आप लोग देखोगे तो Calvin Harrison quality player, wickets ले सकता है, ऐसे पिचेस पे तो ज़रूर ले सकता है, प्लस आपको बैटिंग दे सकता है, ठीक है। इसके अलावा टाइमल मिल्स, मैंने ऑलरेडी इनके बारे में बताया, ग्रैंड लीग के कैप्टन ये होने चाहिए आपके, ठीक है। लॉकी फर्ग्यूसन, ये भी आपके ग्रैंड लीग के कैप्टन होने चाहिए, ये भी क्वालिटी बॉलर है, तो आप इनको भी कंसिडर कर सकते हो, या फिर स्टीवन फिन, ठीक है। तो इलेवन प्लेयर के लिए आप ये तीन बॉलर्स में से जिसे चाहो उसे ट्राई कर सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन में इन दोनों में से कोई एक ट्राई कर सकते हो, आपकी चॉइस होगी। और अगर सेफ जाना है दोस्त तो फिर फिलिप साल्ट या फिर एलेक्स डेविस, इन दोनों में से कोई एक लेना। मैक्सिमम पब्लिक इन दोनों में से किसी एक को जरूर लाएगी, तो सेफ जाना है तो आप लोग ये भी कर सकते हो, ठीक है। मैं अभी क्या अभी के लिए क्या करूँ, मैं बॉलिंग सेक्शन में से लॉकी फर्ग्यूसन के साथ जा रहा हूँ। और गाइस कुछ इस तरीके से मेरी बनेगी टीम। याद रखना, अगर जोफ्रा आर्चर रिटर्न आते हैं, अगर डैनी ब्रिग्स ओपन रिटर्न आते हैं, तो मैं इन दोनों को मेरी टीम में रखूंगा, जोफ्रा आर्चर भी डैनी ब्रिग्स भी। अब किसके जगह पे वो आएंगे उस हिसाब से फिर हमारी फाइनल टीम चेंज होगी, बट खेलने के चांसेस बनेंगे, दोनों के खेलने के चांसेस बनेंगे, तो देख के चलना। मेरी फाइनल टीम बहुत मैटर करने वाली है, because definitely final team change होगी। फाइनल टीम मैं कहाँ पे देता हूँ, Telegram Channel पे देता हूँ। Telegram Channel की लिंक आपको कहाँ मिलेगी, इसी वीडियो के आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी, या फिर इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी, तो Telegram Channel से जरूर ज्वाइन हो जाना।
दोस्तों अब बात करते हैं small league captain vice captaincy की, ठीक है। तो मैच थोड़ा रिस्की है तो ऑब्वियसली मैं रिस्की पिक्स के साथ ही जाने वाला हूँ। मैं हायर मेंबर्स में ही कोशिश करूँगा, four member, seven member, ten member, fifteen member, head to head three member के लिए मैच उतना अच्छा है नहीं। मैक्सिमम पब्लिक सेफ चॉइस के लिए Quinton de Kock, James Vince, Carlos Brathwaite, इन तीनों के साथ आएगी, ठीक है। बिकॉज ये तीनों ने अब तक अच्छा किया है तो मैक्सिमम पब्लिक इन तीनों के साथ आएगी। आप इनके साथ भी जा सकते हो। मैं भी क्या कर रहा हूँ, मैं भी के लिए कार्लोस ब्रैथवेट को मेरी कैप्टनसी दे रहा हूँ, ठीक है, और वाइस कैप्टनसी में थोड़ा सा मैट पार्किंसन के साथ जा रहा हूँ। रिस्क है, मैंने ऑलरेडी बताया कि मैं रिस्क लेने वाला हूँ तो मैं इनके साथ जाऊँगा। पार्किंसन ने विकेट नहीं ली तो बात खत्म हो जाएगी, या फिर क्विंटन डिकॉक या फिर जेम्स विंस, दोनों में से किसी एक ने बहुत अच्छी पारी खेल दी तो बात बहुत अच्छी, मतलब फोर्टी फिफ्टी रन की पारी खेल गया ना तो फिर मुश्किल हो जाएगा। तो आपका कॉल होगा क्या करना है, सेफ जाना है, ये दो प्लस थर्ड वन, इन तीनों में ही कंसिडर करना। रिस्क लेना है तो फिर Matt Parkinson is also very good choice, बिल्कुल आप लोग कर सकते हो। तो मेरी कैप्टनसी अभी के लिए Brathwaite, vice captaincy Matt Parkinson, safe जाना है तो वीसी के लिए क्विंटन डिकॉक या जेम्स विंस, आप लोग ये भी कर सकते हो। जोफ्रा आर्चर रिटर्न आएंगे मेरी टीम में रहेंगे, डैनी ब्रिग्स रिटर्न आएंगे तो मेरी टीम में रहेंगे, वो उस हिसाब से हमारी फाइनल टीम चेंज होगी जो Telegram Channel पे अपलोड, अपलोड हो जाएगी। दोस्तों माई इलेवन सर्कल पे भी सेम टीम है, कोई भी चेंज नहीं है, बस ऊपर नीचे प्लेयर्स है यहाँ पे तो आपको कन्फ्यूजन दिखेगा, बट मेरी सेम टीम है माई इलेवन सर्कल पे भी, और कैप्टन वाइस कैप्टनसी के सजेशन भी मेरे वही रहेंगे। अब करना क्या है, Telegram Channel से ज्वाइन हो गए होंगे तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो जल्दी से ज्वाइन हो जाओ। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी। दोस्तों वीडियो को लाइक करना है, वीडियो पे कमेंट करना है, यूट्यूब चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर देना। Thank you so much guys for watching.